कि महिलाओं के उपर घरेलू हिंसा हमारे बिहार में सबसे बरी समस्या है गुंजा देवी के साथ लगवक दस साल से इनके पती राजेस रविदास घरेलू हिंसा करते आ रहे हैं अच्छा कितना दिन से आपके साथ वो इस तरह से घर कर रहे हैं कितना दिन हुआ साधी को पंगर साल पुर्टी को गुंजा देवी अपने मैके में पिताजी के पास कहीं महिने से रह रही है इसी दोडान राजेस रविदास अपने बेटे को सराब पीने के लिए मुसाहरी टोला में जाकर के बेच दिये इन हजार में और पांच सो रुपिया वहां से लेके निकल गए चार दिन के बाद बहुत खोजनी पर बच्चा मिला कौन सा बच्चा को बेचे थे आपका पप्पिशा को दिला इस बच्चा को बेचे लिए कर दोड़ पितारों की बस लागनत रहे हैं कि तुसरे घुले को भाग दिया उसको मम में इसके बाद बाद इसको फाद पैसे में बेचे कितना रह पैसे पेशा अद बुला तीन हजार मी जाए और इनके पिता हरी डविदास पोड़ा थना गये और वहां रिपोर्ट लिखवाई पर कोई सुनवाई नहीं किये पर खना में खोड़ा है, इसको क्या करने कि अच्छा नहीं लिए गया गया अच्छा अप क्या चाहते हैं अप लेकमें खाएंगे तीनो चारो बच्छा पालेंगे अच्छा जिन की कटेंगे, अच्छा सन्धिन में सौइगे, ऑसा है लोक्स मेरा कोई मदब रही है मैंने इस वीडियो को इसलिए बनाई क्योंकि मेरे भी साथ कभी-कभी घरेल हुँचा हो जाते हैं मैं चाहती हूँ कि गुंजा देवी जो रिपोर्ट थना में दिये हैं उस पर करवाई किया जाए यहां के थना परवाई का नंबर है चरानवे एक तीस बेरासी सताइस एकासी इस नंबर पर कॉल कर इन पर दबाब बना कर हमारी मदद करें ताकि गुंजा देवी को न्याय मिल सके मैं नवीता गाहिमा चकबगी चाटोला जिला कटिहार बिहार से इंडिया आनहट के लिए करा है और बना करें ताकिख चाटोला जिला आनहाँ क सुझ करें लिए गुजारे से वोग समस्ताइब